नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का अभीप्सा की पूरी टीम की तरफ से। मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और हम चर्चा कर रहे थे फास्ट ट्रैक रिवीजन में। हम लोगों ने एक मिशन 2023 स्टार्ट किया हुआ है। जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं कि अभीप्सा का एक विशेष प्रयास है और यहां पर जो है न सिर्फ भौतिकी बल्कि गणित, vigyan, samajik vigyan, rasaayan, jeev vigyan, इन सारी चीज़ों के लिए जो है आपके पूरे बोर्ड को ध्यान पर रखते हुए हम लोगों ने एक विशेष सीरीज तैयार की हुई है। इस सीरीज का नाम है एग्जाम सीरीज मिशन 2023। अगर आप अभीप्सा के प्लेटफॉर्म पर जाते हैं तो वहां पर माइंड मैप, स्पेसिफिक नोट्स और बहुत सारे मेंटरशिप और गाइडेंस आपको वहां पर एक्सक्लूसिवली अवेलेबल होंगे। तो आप जो है प्रयास करें कि आप ये सारी चीज़ें हमारे एप्लीकेशन से ही देख रहे हों। लेकिन यदि आप YouTube पर ये वीडियोस देख रहे हैं और अभी तक आप लोगों ने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप बहुत बड़ी तैयारी से बच जाएंगे, क्योंकि हमारे सारे विषयों के अपडेट्स आपको हर रोज़ दिन में कई बार मिल रहे होंगे। हम इस तरीके से प्लान कर रहे हैं कि परीक्षा के पहले पहले हम आपके सारे विषयों का पूरा अध्ययन कंप्लीट करवा के रखें और इसके लिए आपको हमसे जुड़े रहना, हमको सब्सक्राइब करके हमारे नोटिफिकेशंस पर ध्यान देना आवश्यक हो जाएगा। तो चलिए बढ़ते हैं। <coughs> आज हम ये यहाँ पर जो है यूनिट का नाम क्या है, ये यूनिट टू है। मतलब पहले यूनिट में हम लोगों ने स्थिर विद्युत एवं क्षेत्र, दूसरे वाले में हम लोगों ने विद्युत विभव एवं धारिता, ये दोनों मिला के यूनिट एक था। मतलब एक यूनिट खत्म हो गया है और हम लोगों ने आठ अंकों की चर्चा कर ली है। अब हम यूनिट टू में आ रहे हैं। यूनिट टू यानी कि इकाई दो, और यहाँ पर अध्याय तीन धारा विद्युत की बात कर रहे हैं। ब्लूप्रिंट के हिसाब से जैसा कि हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ है, यहाँ पर से दो ऐसे प्रश्न पूछे जाएंगे जिनका दो अंक मिलने वाला है और एक ऐसा प्रश्न पूछा जाएगा जिसमें से आपको तीन अंक मिलेंगे। तो कुल मिला के यहाँ पर चार और धन तीन बराबर सात अंकों की हम कुल मिला के बातें करने वाले हैं। इसके अलावा भी इस <coughs> चैप्टर से बहुत सारी महत्वपूर्ण ऐसी बातें हैं जिनको जो है हम डिस्कस करते हुए चलेंगे। तो आप आपका काम क्या है, पेन कॉपी उठाकर बैठना और बिल्कुल तैयार रहना ताकि हम सारे <coughs> सारे महत्वपूर्ण विषयों पर चर्चा करते रहें। आज का आज का विषय क्या है, हम सबसे पहले बात करते हैं विद्युत् वाहक का मतलब क्या होता है। देखिए क्या होता है कि हमारे पास में तीन प्रकार के जो है तीन प्रकार के पदार्थ हैं। इनमें से कुचालक होते हैं जिनमें से विद्युत धारा बिल्कुल भी प्रवाहित नहीं हो सकती। दूसरा होता है सुचालक और सु सुचालक, जिसमें से विद्युत धारा बिल्कुल प्रवाहित हो सकती है, इसमें ज़्यादातर धातुएं आती हैं, ठीक है। और इसके बाद में तीसरी जो बात होती है वो होती है अर्धचालक, अर्धचालक, ठीक है। और ये अर्धचालक में जो है किसी विशेष परिस्थिति में ही विद्युत धारा का प्रवाह होता है। आज हम सुचालक के बारे में बात कर रहे हैं क्योंकि विद्युत धारा हमको शुरू करनी है। इसमें ज़्यादातर धातुएं हैं और धातुओं के बारे में हम विशेष चर्चा करेंगे। अब देखिए ये क्या होता है, आप एक कल्पना कीजिए कि एक ऐसा मकान है जिसमें एक ही परिवार के दो, तीन, चार भाई सारे के सारे लोग एक साथ मिलकर रहते हैं। इनका खाना पीना बनना और बाकी सारी चीज़ें तो अलग अलग हैं, लेकिन परिवार एक ही आंगन में अपना गुजर बसर करता है। यहाँ स्थितियाँ ऐसी हैं कि यदि यहाँ पर कुछ बच्चे हैं जो किसी एक विशेष परिवार के हैं, तो ऐसी स्थिति में आप ये नहीं बोल सकते कि ये बच्चे जो है वो इनकी बात मानेंगे और बाकी लोगों की नहीं मानेंगे, बल्कि ऐसा है कि सामान लाने के लिए या फिर मिठाइयाँ लाने के लिए या खाना खाने के लिए, ऐसी सारी परिस्थितियों के लिए ये बच्चे जो है परिवार के किसी भी घर के ऊपर आसानी से निर्भर रह सकते हैं। एक परिवार का भारतीय सभ्यता के हिसाब से यही महत्व है। अब इसी को जो है हम अगर धातुओं के साथ में जोड़कर देखें तो धातुओं के साथ में विशेष बात क्या है, आइए देखते हैं। ये हैं हमारे धातुओं के अणु। ये अणु जो है एक एक परिवार या एक एक मकान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। इनके पास में जो है विशेष परिस्थितियां हैं। सारे के सारे धनात्मक आवेश जो है इसके केंद्र में है और ये इलेक्ट्रॉन जो है इसके आसपास चक्कर लगा रहे हैं। लेकिन जब हम देखेंगे तो कुछ इलेक्ट्रॉन ऐसे हैं जो अपने परमाणु के साथ में यानी अपने नाभिक के साथ में ही जुड़े हुए हैं और ये इससे बाहर नहीं जाते हैं। लेकिन धातुओं में एक विशेष गुण होता है कि इनके पास में कुछ ऐसे इलेक्ट्रॉन होते हैं जो आसानी से पूरे के पूरे धातु में जो एक साथ जुड़े हुए हैं उन पूरे धातुओं में आराम से विचरण कर सकते हैं। ये जो अंदर वाले जो इलेक्ट्रॉन हैं इनको हम बंध इलेक्ट्रॉन कहते हैं और ये जो है अपने नाभिक को छोड़कर कहीं नहीं जा सकते, लेकिन इन्हें हम मुक्त इलेक्ट्रॉन कहते हैं। और ये मुक्त इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं? ये वो इलेक्ट्रॉन है जो विद्युत धारा के प्रवाह में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तो यहाँ तक बात समझ गए। तो अब जो है अगर हमसे पूछा जाए कि ठोस पदार्थों में कुल मिला के जो है विद्युत वाहक कौन होते हैं, तो इलेक्ट्रॉन होते हैं। और ये जो है विद्युत ठोस धारा में मतलब ठोस ठोस पदार्थों में धातुओं में विद्युत धारा के प्रवाह की दिशा कैसी मानी गई है, तो हम लोगों ने माना तो ये है कि धनात्मक आवेश से ऋणात्मक आवेश की ओर जो है विद्युत धारा का प्रवाह होता है। और इसीलिए हम मानते हैं कि इलेक्ट्रॉनों का जो है जो इलेक्ट्रॉनों की जो दिशा होती है चलने की, वो विद्युत धारा की विपरीत दिशा में होती है। आप मान के चलें कि किसी परमाणु के अंदर से उसके धनात्मक आवेश बाहर नहीं निकल सकते हैं, केवल इलेक्ट्रॉन ही जो है वो घटक है जिनके कारण विद्युत धारा का प्रवाह होता है। ठीक है, तो यहाँ तक समझने के बाद में जो है अब हम जो है एक चालक को देख रहे हैं और इस चालक में क्या हो रहा है कि जैसा कि हम लोगों ने एक परमाणु को देखा था <coughs> तो इस परमाणु में जो है भाई नाभिक तो बीच में होता है और नाभिक के आसपास कुछ इलेक्ट्रॉन अपनी गोलीय कक्षा में गति कर रहे होते हैं। अब आप बताइए कि इसमें जो है ऊर्जा का क्या रोल है? तो ऊर्जा का रोल ये है कि जिस प्रकार से जो है धनात्मक और ऋणात्मक आवेश एक दूसरे की ओर आकर्षित हो सकते हैं, इस प्रकार से यहाँ पर ये जो नाभिक है वो इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींचता है और ये इलेक्ट्रॉन इसके पास में गोल गोल घूमने के लिए कुछ गतिज ऊर्जा यानी कि काइनेटिक एनर्जी होती है, जिसके कारण ये घूम रहा होता है। जैसे जैसे अगर हम लोगों ने बाहर से आग जला करके यहाँ पर जो है विद्युत ऊर्जा मतलब ऊष्मीय ऊर्जा को <coughs> इस, इसके अंदर जो है डालने का प्रयास किया, ऐसी स्थिति में क्या होगा, इस इलेक्ट्रॉन की जो है गतिज ऊर्जा बढ़ जाएगी और गतिज ऊर्जा बढ़ने के कारण ये इलेक्ट्रॉन तेजी से कंपन करने लगेगा। मतलब अब ये क्या है कि गतिज ऊर्जा बढ़ाने से इलेक्ट्रॉन की मत ऊष्मीय ऊर्जा देने से इलेक्ट्रॉन की गतिज ऊर्जा बढ़ जाती है और वो अपने ही नाभिक के चारों ओर तीव्रता से कंपन करने लगता है <coughs> और ज़्यादा तीव्रता से घूमने लगता है। <coughs> ऐसी स्थिति में और हम क्या देख सकते हैं, तो ऐसी स्थिति में हम ये देखते हैं कि भाई ये एक चालक है और इसमें बहुत सारे परमाणु हैं, मिलियंस ऑफ परमाणु हैं, और ये सारे के सारे परमाणु जो है यदि हम जो है एक सामान्य तापमान जैसे कि 25 डिग्री सेंटीग्रेड माना गया है किसी कमरे के तापमान को, ऐसी स्थिति में भी इसमें बहुत सारी ऊष्मीय ऊर्जा होगी और इस ऊष्मीय ऊर्जा के कारण सारे के सारे जो मुक्त इलेक्ट्रॉन थे वो गतिशील होंगे। लेकिन क्या हमको सामान्य टेम्परेचर में किसी चालक से धारा का प्रवाह होता हुआ प्रतीत होता है? उत्तर है नहीं। और इसका कारण यह है कि ये सारे के सारे इलेक्ट्रॉन इनके पास में हम लोग मान लेते हैं कि इन इलेक्ट्रॉनों के पास में U1, U1, U2, U3, इस प्रकार से अगर हमारे पास में कुल मिला के n इलेक्ट्रॉन है तो इतने सारे इलेक्ट्रॉनों का अपना अपना वेग होगा, प्रारंभिक या ऊष्मीय वेग होगा। लेकिन जब हम इसका औसत निकालते हैं, मतलब औसत कैसे निकाला जाता है, सारे वेगों को जोड़ के अगर हम n से भाग दे दें तो इसका मान शून्य होता है। <coughs> अगर इसका मान शून्य नहीं होता तो हमें सामान्य तापमान पर, सामान्य कमरे के तापमान पर किसी भी चालक से किसी एक दिशा में धारा का प्रवाह दिखाई देता, जो कि नहीं होता है। ये बात समझने के बाद में हम अगली बात क्या करेंगे, जैसे ही हम लोगों ने इसको बैटरी से कनेक्ट करने का प्रयास किया तो यहाँ पर धनात्मक और यहाँ पर ऋणात्मक मतलब विभव जो है यहाँ पर उत्पन्न हो जाता है। और इस विभव के कारण अगर हम विद्युत क्षेत्र की तीव्रता बात करें तो यहाँ पर जो है ये V बटा V बटा, अगर ये इस चालक की लंबाई L है तो E का मान V बटा L हो जाएगा। तो इतना जो है हम हमको विद्युत क्षेत्र यहाँ पर उत्पन्न नजर आता है। इस विद्युत क्षेत्र की दिशा धनात्मक से ऋणात्मक की ओर होगी और इसके कारण हम क्या देख रहे हैं कि इसके अंदर दौड़ने वाले जितने भी इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये इलेक्ट्रॉन्स जो है विद्युत क्षेत्र की विपरीत दिशा में गतिशील हो जाते हैं। इस गतिशील होने के कारण जो है अब हम क्या देखेंगे, हम ये देखेंगे कि भाई मान लेते हैं कि इसका प्रारंभिक वेग u1 था और उसके बाद में जो है इसमें कुछ एक्सेलरेशन यानी कि त्वरण उत्पन्न हुआ और टी टी वन समय के बाद में जो है इस इलेक्ट्रॉन का जो वेग है वो v1 हो जाता है। इसी प्रकार से यदि हम प्रत्येक इलेक्ट्रॉन के बारे में बात करेंगे तो v2 बराबर u2 धन a t2 और इसी प्रकार से वी एन बराबर वी एन बराबर यू एन धन ए टी एन और सारे के सारे इलेक्ट्रॉनों का कुछ विशेष वेग हमको दिखाई देता है। और इस बार हम क्या देखेंगे कि ये जो कुल मिला के वेग है ये इस बार धारा उत्पन्न करने में सक्षम है। मतलब अब जो है क्या हो रहा है, आपस में होने वाली टक्करों की संख्या के कारण यहाँ पर कुल धारा के, भाई यहाँ पर क्या कारण, समस्या क्या थी, यहाँ पर समस्या ये थी कि इतने सारे टक्कर हो रहे हैं जिनके कारण इनका औसत वेग शून्य हो जा रहा था, लेकिन क्योंकि बाह्य विद्युत क्षेत्र इस पे लगाया गया है इसके कारण जो है यहाँ पर विद्युत धारा का प्रवाह होता हुआ हमें दिखाई देगा। अब अगली बात क्या है, अगली बात यह है कि ये जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता E है इसका इसका जो है मान हम लोगों ने V बटा L तो ले लिया है, लेकिन अब हम जो है बात करेंगे कि विद्युत <coughs> बल कुल मिला के कितना लगेगा, तो कुल मिला के विद्युत बल लगेगा वो होता है क्यू ई, ये जो है कुल मिला के विद्युत बल का मान होता है। इसको हम ऋण ई और कैपिटल ई भी मान सकते हैं। ऐसा हम लोगों ने क्यों किया, क्योंकि इलेक्ट्रॉन है जो विद्युत बल का अनुभव कर रहे हैं। यदि हम त्वरण की बात करें तो त्वरण का मान F बराबर ma होता है, द्रव्यमान गुणा त्वरण। तो यहाँ से त्वरण अगर हम निकालें तो F बटा m करेंगे, मतलब यहाँ पर अगर हम बटा m करते हैं तो हमको यहाँ पर भी बटा m करना पड़ेगा और इसलिए यहाँ पर भी बटा m करना पड़ेगा। इससे जो है हमको त्वरण के मान में, त्वरण के मान के बारे में जानकारी मिल जाती है, मतलब हमको त्वरण पता चल गया। अब हम क्या देख सकते हैं कि हमारे पास में त्वरण है, हमारे पास में प्रारंभिक वेग है, हम अंतिम वेग की गणना कैसे करेंगे, तो हम अंतिम वेग की गणना करेंगे v1 बराबर u1 धन u1 धन a t1। ये t1 क्या है, ये t1 को हम बोलते हैं, ये t1 इसको बोलते हैं हम श्रांतिकाल, श्रांति काल। अब ये श्रांति काल का क्या मतलब होता है ये समझने का प्रयास करें। भाई हम यहाँ देख रहे हैं कि ये एक इलेक्ट्रॉन है और ये इलेक्ट्रॉन जो है बाह्य विद्युत क्षेत्र की आ, के संगत में आने के कारण या बाह्य विद्युत क्षेत्र के संपर्क में आने के कारण त्वरण त्वरण करता है, अपनी गति को बढ़ाने का प्रयास करता है। इस गति को बढ़ाने का जो है इसको कब तक मौका मिलेगा, जब तक ये आगे जाकर किसी दूसरे इलेक्ट्रॉन से ना टकरा जाए। जैसे ही ये इस इलेक्ट्रॉन से टकराएगा तो संघट्ट होगा, और संघट्ट कैसा होगा, इलास्टिक कोलिजन होगा, और प्रत्यास्थ संघट्ट के बारे में बाद में जो है इसकी ऊर्जा खत्म हो जाएगी। तो यहाँ पर जब तक उसने अगली टक्कर नहीं ले ली तब तक, जब तक वह त्वरित गति कर रहा है उस समय को हम उसका श्रांति काल कहेंगे। जै अब क्या है कि यहाँ पर करोड़ों इलेक्ट्रॉन घूम रहे होंगे इस चालक के अंदर, और ऐसी स्थिति में प्रत्येक इलेक्ट्रॉन के लिए उसका श्रांति काल अलग-अलग हो सकता है। इसीलिए हम लोगों ने यहाँ पर सूत्र में <clears throat> हर इलेक्ट्रॉन के लिए अलग-अलग श्रांति काल ले ली। यहाँ पर जो है हम दूसरे इलेक्ट्रॉन के लिए देखिए तो यहाँ पर हो जाएगा V2 बराबर V2 बराबर U2 धन AT2। इसी तरीके से Vn बराबर UN धन AT1। क्या हर TN, क्या हर एक इलेक्ट्रॉन को एक बराबर त्वरण मिल रहा है? उत्तर है बिल्कुल हाँ, हम लोगों ने अभी अभी त्वरण की गणना की है। अब यहां से जो है हम <coughs> एक सूत्र देखते हैं। आप देखिए V1 धन V2 धन V3 धन, इस प्रकार से यदि यहाँ पर कुल मिला के Vn N electron है तो इन सारे वेगों को जोड़ने के लिए हमारे पास क्या मिलेगा, देखिए U1 धन AT1 धन U2 धन AT2 और इसी तरीके से UN धन ATN, इस प्रकार से हम लोगों ने सारी चीजें जोड़ दी। अब हम क्या देखेंगे कि हम यहां से अगर U1, U2, UN इन सारी चीजों को अलग कर दें तो हमको मिलेगा V1 धन V2 धन डैश डैश Vn बराबर U1 धन U2 धन डैश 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 UN। और यहाँ देख रहे हैं कि हर एक जगह जो है A का मान एक जैसा है, तो यदि हम उसका उभयनिष्ठ ले लें तो हमको क्या मिलेगा, A और कोष्ठक में मिल जाएगा T1 धन T2 धन और ये आ जाएगा Tn तक। अब अगली बात क्या है, अगर हम जो है यहाँ पर हर एक को n से विभाजित कर दें, ये हम क्यों कर रहे हैं, ताकि हमें औसत मान पता चल सके। तो यदि हम हर एक को n से विभाजित कर दें तब की स्थिति में हमको क्या मिलेगा, ऐसी स्थिति में हम देखते हैं कि यहाँ पर हमको VD मिलेगा और ये VD क्या है, इसे हम कहते हैं औसत औसत वेग, ठीक है। अब औसत वेग, हम अनुगमन वेग की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर जो है ये अनुगमन वेग हो जाएगा, अनुगमन, ठीक है। और ये किसके बराबर हो जाएगा, देखिए आपको कुछ याद आ रहा है, u1 धन u2 धन un और बटा n, ये क्या था, ये ऊष्मीय वेग था और ऊष्मीय वेग का मान क्या था, शून्य था, तो यहाँ पर शून्य मिल जाएगा। धन यहाँ पर देखिए a बटा n और यहाँ हमको मिल जाएगा t1 धन t2 धन t3। अगर हम जो है इसको भी शॉर्टकट में लिखना चाहें तो हम इसको लिख सकते हैं, देखिए टाउ लिख देंगे। और ये क्या है, ये है औसत, औसत श्रांतिकाल, श्रांतिकाल, ठीक है। अब औसत श्रांतिकाल को परिभाषित कीजिए तो औसत श्रांतिकाल T1 धन T2 धन Tn बटा n, ये जो है औसत श्रांतिकाल के बराबर है। और इसकी परिभाषा क्या होगी, <coughs> औसत किन्हीं भी आवेशों के दो लगातार टक्करों के बीच का जो समय है उनका औसत अगर हम निकालेंगे तो हमको औसत श्रांतिकाल मिलेगा। श्रांतिकाल क्या होता है, श्रांतिकाल होता है किसी आवेश के त्वरित गति करने के दौरान दो औसत टक्करों के बीच का समय श्रांतिकाल कहलाता है। और अगर हम किसी चालक के लिए सभी आवेशों के लिए औसत श्रांतिकाल निकालें तो उसे हम जो है यहाँ पर औसत श्रांतिकाल बोल चुके हैं। अब ए का जो है हमारे पास में कोई मान है, क्या मान है, ऋण ई ई बटा एम, तो हम जो है इसका ना, इसका मान जो है डाल देते हैं और ये हो जाएगा वी डी बराबर ऋण ई बड़ा ई और बटा एम, और ये जो है एन नीचे रखा हुआ है तो ये हो जाएगा और यहाँ हो जाएगा टाउ। तो इस प्रकार से जो है हमें श्रांतिकाल के बारे में पता चल गया। अब और कोई जो है बातें हम कर सकते हैं क्या? हाँ बिल्कुल कर सकते हैं भाई। कुल मिला के जो है जो आवेश है, कुल मिला के जो आवेश है, देखिए कलर चेंज करते हैं और हम जो है गणना करते हैं। देखिए हम मानते हैं स्मॉल एन ये है प्रति एकांक, प्रति एकांक, एकांक आयतन, प्रति एकांक आयतन में आ, मुक्त इलेक्ट्रॉन, ठीक है, मुक्त इलेक्ट्रॉन। और यदि हम जो है ये मान लें कि भाई इसका जो है लंब <coughs> चालक की लंबाई कितनी है, एल है, ये है चालक की लंबाई, चालक की लंबाई। और यदि हम मान लें कि क्षेत्रफल उसका कितना है, ए है, ये है क्षेत्रफल, ठीक है, चालक का क्षेत्रफल। और यदि हम मान ले जाए कि कैपिटल एन जो है वो क्या है, कुल मुक्त, कुल मुक्त इलेक्ट्रॉन। तो कुल मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या यदि हमको ऐसे पता चल जाती है तो अब आप क्या संबंध निकालेंगे भाई? यहां पर हमको यह समझ में आ सकता है कि यदि जो है हमारे पास में प्रति एकांक आयतन में एन इलेक्ट्रॉन है और उसकी गणना अगर हम लोगों ने कुल मिला के जो हमारा आयतन है ए गुणा एल से कर दें तो ये पूरा का पूरा आयतन हो गया और ये प्रति एकांक आयतन, तो इसका इसका मान जो है कैपिटल एन के बराबर में हो जाएगा। मतलब कुल मिला के इलेक्ट्रॉनों की संख्या एन, ये एन इंटू ए गुणा एल हो जाएगा और कुल मिला के जो आवेश होगा क्यू, उसका मान हो जाएगा ई गुणा कैपिटल एन। तो इस प्रकार से जो है हम इसको और क्या बोल सकते हैं, <coughs> E A L, E A L N, और ये जो है कुल मिला के आवेश आवेश का मान हो जाएगा, ये कुल आवेश का मान हो जाएगा। अब यदि हमको जो है यहाँ से जो है पता लगा लगाना पड़े कि जो है अनुगमन वेग क्या होता है, तो वीडी का मान हो जाएगा कुल आवेशों की मात्रा प्रवाहित होने वाली, मतलब यहाँ पर हो जाएगा ई गुणा एन, और उसके बाद में इसमें हम लोगों ने क्या गुणा किया है, देखिए ई, ये स्मॉल ई की बजाय हम लोगों ने कुल आवेश ले लिया और ये हो जाएगा कैपिटल ई और बटे में हो जाएगा हमारे पास में एम और यहाँ टाउ, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है हम अनुगमन वेग के बारे में जानना सीख गए। तो विश्रांति काल किसे कहते हैं भाई? विश्रांति काल कहते हैं टाउ को, और ये होता है टी वन धन टी टू धन टी थ्री, टी थ्री धन धन और यहाँ टी एन तक। इन सबको अगर हम एन से विभाजित कर देंगे तो इसको हम विश्रांति काल कहेंगे। श्रांति काल दो कंजिक्यूटिव यानी कि दो लगातार टक्करों के बीच में वह समय जिस पर कोई आवेश क्या होता है, त्वरित गति करता है, ठीक है। अब विश्रांति काल के बाद में जो है अब अपवाह वेग और विद्युत धारा में संबंध स्थापित करने का प्रयास करेंगे। विद्युत धारा सबसे पहले देखो आई, आई बराबर क्या होता है, कुल आवेश बटा कुल आवेश बटा लगा हुआ समय। अच्छा, ये समय एक चालक है जो एल लंबाई का है, एल एल लंबाई का है, और इसके अंदर जो आवेश दौड़ रहे हैं उनकी जो गति है वो वीडी है। अब उसको जो है कितना समय लगेगा, तो हमारे पास संबंध है वीडी बराबर मतलब गति बराबर चाल या वेग बराबर लंबाई बटा लगा हुआ समय। तो आप यहाँ से समय निकाल लो तो जो है टी का मान हो जाएगा कितना, टी का मान हो जाएगा एल बटा वीडी, एल बटा वीडी, ठीक है। यहां तक की बात क्लियर हो गई। अब ये एल बटा वीडी जो है अगर हम यहां डालना चाहें तो ये कुल आवेश की बात करनी पड़ेगी हमको, और कुल आवेश क्या होगा, कुल आवेश बराबर कुल मिला के जितना आवेश, मतलब जितने फ्री इलेक्ट्रॉन हैं और इलेक्ट्रॉन का आवेश अगर हम इसका गुणा कर दें तो कुल आवेश मिल जाएगा। अच्छा, कुल मिला के जो है ये मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी है? यदि स्मॉल एन प्रति एकांक मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या प्रति एकांक आयतन मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या हो और इसमें अगर हम आयतन का गुणा कर दें तो आयतन के लिए क्या करेंगे, क्षेत्रफल गुणा लंबाई, और इसमें जो है अगर हम इलेक्ट्रॉनों की संख्या का गुणा करते हैं तो जो है हमको कुल आवेश मिल जाएगा। अब हम लोगों को क्या करना है, ये दोनों जानकारियां एक साथ लेनी है, ये वाली जानकारी और ये वाली जानकारी। तो I का मान हो जाएगा I बराबर Q बटा T, और यहाँ पर हो जाएगा देखिए N A L E, कुल मिला के N A L और E, ये जो है कुल आवेश हो गया, और बटा जो है T का मान हो जाएगा L बटा वी डी। तो यहाँ से जो है जो चीजें कटती हैं काटो, तो हमको यहाँ पर दिखाई दे रहा है ये L और ये L कट जाएगा और विद्युत धारा का मान हो जाएगा N A E और वी डी। यहाँ पे जो है N क्या है, प्रति एकांक आयतन आवेशों की संख्या या मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या। E क्या है, इलेक्ट्रॉन का आवेश, इसलिए यहाँ पर ऋण चिन्ह लगाएंगे। A क्या है, <coughs> एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, और VD क्या है, ये है अनुगमन वेग। अगर जो है VD का मान निकालना चाहें अगर हम, तो हमको VD का मान क्या पता है भाई, VD का मान हमको पता है VD बराबर E कैपिटल E बटा एम ई, और यहाँ टाउ होता है, ये टाउ क्या है, विश्रांति काल। तो इस संबंध को अगर हम यहाँ डाल देंगे तो हमको फिर क्या मिलेगा, इस संबंध को यहाँ डालने से हमको मिलेगा देखो एन ई ए और यहाँ था वी डी, तो इसको जो है हम लिखेंगे एन ई ए गुणा ई कैपिटल ई बटा एम ई और गुणा टाउ, तो ये हो जाएगा एन ई का वर्ग ए और टाउ बटा एम ई। ये जो है विद्युत धारा का मान हो जाता है और ये चीज़ें हम लोगों ने सीख ली। अब जो है अगली चीज़ क्या है, धारा घनत्व। धारा घनत्व के लिए मैं ये कहना चाहूँगा कि क्योंकि विद्युत धारा का मान बैटरी की दिशा को बदलने से या किसी चालक की जो है अलग अलग दिशाओं में चलने से विद्युत धारा की की दिशा जो है लगातार बदल सकती है, इसलिए ये एक अदिश राशि है। और इस अदिश राशि को यदि हम सदिश राशि के रूप में उपयोग करना चाहें तो हम लोगों ने क्या किया, ये एक सदिश राशि जे वेक्टर है और इसका मान हो जाएगा आई मतलब धारा और बटा ए वेक्टर जो कि क्षेत्रफल घनत्व है। तो किसी तार से बहने वाले प्रति एकांक आयतन प्रति एकांक क्षेत्रफल में बहने वाली विद्युत धारा का मान धारा घनत्व कहलाता है। चलिए आगे बढ़ेंगे। अगली बात जो हमारे डिस्कशन में है वो क्या है, ओम का नियम। अब ओम का नियम पहले हम कक्षा दसवीं वाले आ, हमारे कंसेप्ट के हिसाब से बात कर लेते हैं। वहां पर हम लोगों ने क्या कहा था, यदि भौतिक यदि हम भौतिक फैक्टर्स को जो है नहीं बदलेंगे, भौतिक भौतिक जो है राशियां क्या क्या हैं, जैसे तापमान, तापमान, उसके बाद में और क्या था, दबाव, तापमान, दबाव और स्ट्रेस को हिंदी में क्या बोलते हैं भाई, इसको बोलते हैं तनाव, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों को नहीं बदलेंगे तो ऐसी स्थिति में जो है हमको पता है कि V proportional to I या फिर V by V, V is equal to I R, या हम बोल सकते हैं V by I बराबर R। अब इसकी जो है व्याख्या हमको किससे करनी है, इसकी व्याख्या हमको अनुगमन वेग के और अभी जो हम लोगों ने धारा परिभाषित की है <coughs> उसके अनुसार करनी है। हम देख लेते हैं एक बार सूत्र क्या है हमारे पास में। देखो I बराबर एन ई ए वी डी, यहाँ पर जो है एन, अच्छा यहाँ पर एन ई स्क्वायर, यहाँ पर देखिए कैपिटल ई हम लोगों से छूट गया था, तो ये हो जाएगा एन ई का वर्ग ए कैपिटल ई टाउ बटा एम ई, ये विद्युत धारा का मान हो जाता है। तो ये विद्युत धारा का मान हम जो है यहाँ पर उपयोग कर लेते हैं भाई। विद्युत धारा का मान क्या होता है, विद्युत धारा आई का मान होता है एन ई का वर्ग कैपिटल ई ए बटा एम ई और गुणा टाउ, ये जो है ये यही मान होता है ना, एन ई का वर्ग ए ई और टाउ बटा एम ई, ये जो है विद्युत धारा का मान हो गया। अब हमको क्या निकालना है, V बटा आई निकालना है, V बटा आई निकालना है। V क्या है, विद्युत विभव है, और विद्युत विभव को हम और कैसे जो है परिभाषित कर सकते हैं, इसको हम जो है देखिए भाई हमको विभव प्रवणता पता है और E बराबर V बटा L होता है, तो यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, E गुणा L कर सकते हैं V का मान। तो यहाँ से हो जाएगा E गुणा L और पूरे का बटा एन ई का वर्ग कैपिटल ई और A और यहाँ टाउ हो जाएगा, और ये बटे में जो एम ई है वो ऊपर चला जाएगा, तो ये ऐसा हो जाएगा। जो जो चीज़ें हमसे कट सकती हैं हम कटा देंगे। तो यहाँ पर देखिए ये वाला ई और ये वाला ई, मतलब विद्युत क्षेत्र की तीव्रता दोनों कट गया, और V by आई का मान हमको क्या मिला, V by आई का मान हमको मिलता है, यहाँ देखिए L बटा A, और इसके बाद में यहाँ हमको मिलेगा एम ई बटा एन ई का वर्ग और टाउ।
अब यहां से बहुत सारी चीजें हमको देखने के लिए मिलती हैं। यदि आपसे पूछा जाए कि भैया आर का जो है <laughs> सूत्र लिखो, तो आर बराबर देखिए वी एल बटा ए, तो आर बराबर वी बाई आई का मान आर है ना, तो ये वी आर बराबर एल बटा ए और यहाँ जो है हो जाएगा M E mass of electron बटा मास ऑफ इलेक्ट्रॉन में ई को छोटा कर देते हैं, एम ई बटा एन ई का वर्ग टाउ। अब बताइए कि अगर जो है आर हमको कांस्टेंट चाहिए यानी कि नियत चाहिए किसी भी चालक के लिए, तो यहाँ पर जो है कौन कौन से कारण जिम्मेदार हैं। पहला, द्रव्यमान इलेक्ट्रॉन का क्या ये बदल सकता है? नहीं, तो इसको इसमें तो बदलो चाहे मत बदलो फर्क नहीं पड़ता। प्रति एकांक आवेशों की मतलब मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या ये बदल सकता है? नहीं, तो ये जो है भी फर्क नहीं डालता। ई का वर्ग ये आवेश है इलेक्ट्रॉन का, तो क्या ये फर्क डालता है? नहीं। फिर हम यह श्रांतिकाल के बारे में बात करेंगे, लंबाई और एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन। अच्छा, हमको जो है एक और चीज क्या पता है, हमको एक और चीज पता है विशिष्ट प्रतिरोध, और विशिष्ट प्रतिरोध के बारे में हम जानते हैं R is proportional to L, लंबाई बढ़ाने से प्रतिरोध बढ़ता है। R is inversely proportional to A, मतलब लंबाई एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन बढ़ाने से प्रतिरोध कम होता है। यहां से हमको हो गया R is proportional to L by A, और यहां लिख सकते हैं हम आर बराबर विशिष्ट प्रतिरोध रो एल गुणा एल बटा ए। अब जो है आप यहां से जो है तुलना करते चलिए, आपको यहां पर जो सूत्र नजर आ रहा है वहां से तुलना करते चलिए। तो यहां पर जो है हमारे पास में क्या है, एल बटा ए, और यहाँ क्या है देखिए एम ई, एम ई बटा एन ई का वर्ग टाउ। अब यहाँ से जो जो चीज़ें कट सकती हैं उन चीज़ों को अगर आप काटोगे तो आपको क्या दिखाई देगा, एल बटा ए और एल बटा ए कट गया, और हमको रो का मान क्या मिला, हमको जो है विशिष्ट प्रतिरोध का मान मिला एम ई मतलब मास ऑफ इलेक्ट्रॉन <coughs> और एन ई का वर्ग टाउ। अब यहां से जो है बताइए कि इनमें से कौन कौन सी चीज़ों में बदलाव संभव है। क्या आप इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान बदल सकते हैं? नहीं बदल सकते। क्या आप बदल सकते हैं प्रति एकांक आवेशों मतलब प्रति एकांक आयतन में आवेशों की संख्या? ये जो है किसी पदार्थ की प्रकृति को निर्धारित करने वाला टर्म है। मतलब अगर आप एल्यूमिनियम लोगे तो एन का मान बदला हुआ मिलेगा, अगर आप कॉपर लोगे तो एन का मान बदला हुआ मिलेगा। ये पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर करता है, पदार्थ पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर करता है, प्रकृति, ठीक है। और ये जो है श्रांति काल है और ये तापमान पर, तापमान पर हम लोगों ने शुरुआत में ही ये बात की थी कि जैसे जैसे आप तापमान बढ़ाते जाते हैं वैसे वैसे गतिज ऊर्जा में वृद्धि होती है और गतिज ऊर्जा में वृद्धि होने के कारण आवेशों का आपस में टकराने का समय कम होता जाता है, मतलब श्रांति काल भी कम होता है और विश्रांति काल भी कम होता है। तो इस प्रकार से हम लोगों ने ओम के नियम के लिए जो है आ, अनुगमन वेग के तरीके से जो है एक विशेष व्याख्या कर दी। ये जो पूरा आपका जो है टॉपिक था, इससे जो है आपको अलग-अलग प्रकार के प्रश्न पूछे जा सकते हैं। और भी महत्वपूर्ण बातें हैं जिनको हमको डिस्कस करना है, जुड़े रहिए हमारे साथ में। और अगर आप आ, अभी तक आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब, सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, और तब तक के लिए धन्यवाद।